Hello everyone, welcome to Educational Hub YouTube channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है कि भाई जैसे एक बोर्ड होता है केवीएस, जिसकी फुल फॉर्म होती है केंद्रीय विद्यालय संगठन, ऐसी एक दूसरा बोर्ड है जो टीचिंग वैकेंसी निकालता है एनवीएस, जिसकी फुल फॉर्म होती है नवोदय विद्यालय समिति। ये मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया है ताकि आप लोग कभी भी कंफ्यूज ना हो। एनवीएस की वैकेंसी आई है तो वो नवोदय विद्यालय समिति के अंतर्गत वैकेंसी आई हुई है। अब दोस्तों यहाँ पर इनकी जो वैकेंसी 2022 में आई है, रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23, यानी कि 2022-23 के अंदर इनको ज्वाइनिंग देनी है किन लोगों को, एक तो प्रिंसिपल पोस्ट पर, दूसरा है पीजीटी पोस्ट पर, तीसरा है टीजीटी पोस्ट पर और अगला है मिसलेनियस। मिसलेनियस कैटेगरी में भी देख लेंगे कौन कौन सी पोस्ट है और ये सारी हैं नवोदय विद्यालय समिति के अंतर्गत। यहाँ पर फटाफट से अगर हम इस नोटिफिकेशन को जल्दी से देखते हैं तो देख लीजिए यहाँ पर Navodaya Vidyalaya Samiti henceforth mention as NVS is an autonomous organisation under the Ministry of Education, Department of School Education Literacy, Government of India. यानी कि इसके अंतर्गत जो भी वैकेंसी आती है वो परमानेंट आती है और ये गवर्नमेंट वैकेंसी है। तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना कि भाई क्या पता बच्चे सोचे कि ये कहीं प्राइवेट तो नहीं है, कुछ कॉन्टैक्ट का तो नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आगे आ जाते हैं, NVS invites online application from Indian citizens for recruitment on direct basis to the post of principal post graduate teacher, यानी पीजीटी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, यानी कि TGT miscellaneous category of teachers in Navodaya Vidyalaya Samiti. In view of the policy at that at least one third student admitted are girls effort will be made uh, to post male and female teachers in propo-, proportion to the number of girls student in JNV, subject to condition that uh, they fulfill the normal eligibility condition. However, there is no separate reservation for female teachers is, uh, to this effect. यहाँ पर यह है कि भाई फीमेल के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है, बट ये है कि इनकी कोशिश होगी कि एक तिहाई, यानी कि अगर 100 सीटें हैं तो उसमें से कम से कम छियासठ जो प्रेफरेंस दें वो गर्ल्स को दें। वो इसलिए दें क्योंकि वहाँ पर जो भी एनवीएस में जो एडमिशन होते हैं वो गर्ल्स के ज़्यादा है। यहाँ पर जो चीज़ें मैं समझ पा रहा हूँ वो ये है, बाकी अगर आप में से कोई इसको बेहतर समझ पाए तो कमेंट बॉक्स में बता सकता है। तो फटाफट से आ जाते हैं भाई, प्रिंसिपल ग्रुप ए में आती है, ये सभी को पता है। इसकी वैकेंसी देख लीजिए कितनी है, टोटल है 12, जिसमें जनरल के साथ ई डब्ल्यू एस की एक, ओ बी सी की 3, एस सी की एक, एस टी की एक भी नहीं है और ओ एच की एक है। आ-, आगे आ जाते हैं दोस्तों पीजीटी। पीजीटी में यहाँ देख लीजिए biology, chemistry, commerce, economics, English, geography, Hindi, history, maths and physics and computer science. अब यहाँ पर जो थोड़ा सा स्पेशल एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो जो पीजीटी जिन जो लोग स्पेशल एजुकेशन में एमएड कर चुके हैं तो वो यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देख ले कि वो किस में सेट हो रहे हैं, उस हिसाब से वो अप्लाई कर सकते हैं। आगे दोस्तों टीजीटी की जो पोस्ट है ये है इंपॉर्टेंट। यहाँ पर मेरे पास जो कमेंट आए थे स्पेशली उनके लिए वीडियो है। इंग्लिश की जो यहाँ पर टोटल वैकेंसी 144 है, हिंदी की एक सौ सैंतालीस, मैथ्स की एक सौ सड़सठ, साइंस की 101 और सोशल स्टडीज़ की 124। तो सिंपल सी बात है, आप ये समझ लीजिए कि जैसे आपने बीएड स्पेशल एजुकेशन में की हुई है, आपको ये देखना है कि आपके बीएड के सब्जेक्ट क्या थे, आपके ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट क्या थे। अगर कॉम्बिनेशन बन रहा है, इसका अभी Eligibility Criteria देखेंगे तो उसमें देखेंगे जो कॉम्बिनेशन बन रहा है। मान के चलिए किसी ने ग्रेजुएशन जो करी है बीएससी से करी है, यानी कि साइंस से करी है, और अगर उसके जो मतलब जो बीएड स्पेशल में भी एक दो सब्जेक्ट साइंस से रिलेटेड थे तो वो साइंस की जो कैटेगरी है उसमें फुलफिल हो जाता है, तो वो उससे अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पर जनरल की आप अलग वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस की एक, ओ बी सी नॉन यहाँ पर और या एससी सर्टिफिकेट, एससी की जो वैकेंसी है वो एसटी की ये और ओएच की वैकेंसी है यहाँ पर वीआई की, एचआई की। ओएच यानी ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप, वीआई यानी कि विजुअल इंपेयरमेंट और एचआई मतलब हियरिंग इंपेयरमेंट। दोस्तों ओबीसी में यहाँ पर नॉन क्रीमी लेयर की है स्पेशली। और आगे आ जाते हैं दोस्तों मिसलेनियस में देख लेंगे। पहले तो यहाँ पर थर्ड लैंग्वेज है, यानी कि इन्होंने लैंग्वेज प्रायोरिटी भी दी है कि भाई उर्दू की, असम की, गारो, गुजराती, कन्नड़ा, खासी, ये सारी लैंग्वेज है, इसमें भी टीचर्स रिक्रूट किए जाएंगे, ठीक है। आगे देख लेते हैं फटाफट से। मिसलेनियस में है म्यूज़िक टीचर की, आर्ट टीचर की और फिजिकल एजुकेशन टीचर की मेल में, फिजिकल एजुकेशन टीचर की फीमेल में और लाइब्रेरियन की, ये सारी वैकेंसी है। यहाँ पर पीआरटी की कोई भी पोस्ट नहीं है, प्राइमरी टीचर की कोई भी पोस्ट नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि म्यूज़िक में भी इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि ओ एच कैटेगरी में दो और वी आई में और एच आई में इस तरह से मेंशन किया हुआ है। इन्होंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। यहाँ पर स्पेसिफिक वैकेंसी नहीं इन्होंने दिखाई है, तो ये सारी हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने एब्रीवेशन यूज़ करी है। आगे आ जाते हैं कि फटाफट किस तरह से अप्लाई करना है। Details regarding essential and desirable qualification for various category of post, pay scale, age limit, relaxation of age, mode of selection and other related details are given below. अब यहाँ पर यहाँ देख लेते हैं पहले प्रिंसिपल में। प्रिंसिपल का जो Pay Scale है वो लेवल बारह है, अठहत्तर आठ सौ और बीस दो लाख नौ हज़ार दो सौ, सॉरी बीस लाख नौ हज़ार दो सौ ये आ जाता है। सात लाख आठ हज़ार आठ सौ ये हो जाता है। तो इसके बीच में इनका पे मैट्रिक्स रहने वाला है, ठीक है ना। और अपर एज लिमिट क्या है कि पचास साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एकेडमिक में मास्टर्स ही हो जाता है। और आगे फटाफट से हम देख लेते हैं डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या है कि भाई at least three year experience at house master of a fully residential college school, experience of working in fully residential C B S E affiliated government, ये आ जाता है। और पीजीटी का देख लेते हैं दोस्तों, पीजीटी का भी यही है, इनका जो है सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ के बीच में इसका भी रहेगा। चालीस साल से ज़्यादा इसमें एज लिमिट नहीं मांगी गई है। दो साल का integrated post graduate course from regional college of education of N C of N C E R T और any other N C T E recognise university, यानी कि एन सी आर टी से कराओ या एन सी टी से अप्रूव्ड कोई भी कोर्स कहीं भी कोई कॉलेज उससे किया हो आपने, ये आ जाता है। मास्टर डिग्री इन सब्जेक्ट ये क्या है, पीजीटी इंग्लिश में इंग्लिश में होनी चाहिए मास्टर डिग्री, और पीजीटी हिंदी में हिंदी में होनी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी आपका कॉम्बिनेशन बनेगा उस हिसाब से आप अप्लाई कर पाएंगे। और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर दिया, एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी देख लीजिए। अब फटाफट से आ जाते हैं टीजीटी में for trained graduate teacher, Hindi की जैसे कि तेरह पोस्ट है, इंग्लिश की चौदह है, इस तरह से जो है यहाँ पर थर्ड लैंग्वेज की भी है। फटाफट से यहाँ देख लेते हैं कि भाई चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच में पे मैट्रिक्स है इनका। पैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए टीजीटी की, और चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स कर रखा हो या तो फिर जैसे कि बी बी एल एड होता है वो कर रखा हो या फिर बी एड किया हो, ठीक है, इस तरह से यहाँ पर इनकी क्वालिफिकेशन है। और टीजीटी हिंदी और टीजीटी इंग्लिश के लिए यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि Hindi as a subject in all three years of degree course, यानी कि तीनों साल आपके पास हिंदी होनी चाहिए टीजीटी हिंदी के लिए, इंग्लिश के लिए भी सेम है। और मैथ्स के लिए देख लीजिए bachelor degree in maths and ये, ये जो है ना यहाँ पर ये आपको ध्यान देना है जो स्पेशल एजुकेशन वाले हैं कि वो किस में सेट हो रहे हैं। यहाँ पर अगर कोई सा भी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें वो फुलफिल होते हैं तो वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
ये आपको आराम से देखना है, ये बहुत लंबा है, ठीक है। ये पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दूंगा, ऐसी बात है तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। म्यूज़िक टीचर हो जाता है और मिसलेनियस में देख लीजिए, यहाँ पर मिसलेनियस में भी पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Pay Scale जो है चवालीस नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच में है, ठीक है। और इसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लीजिए, five year study in music. तो ये सारा ये पीडीएफ ऑलमोस्ट मैं अप्लाई आपको अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। आगे जाते हैं एज रिलैक्सेशन में कि भाई एस सी एस टी को पाँच साल का रिलैक्सेशन है, ओबीसी को तीन साल का है, वुमेन को दस साल का है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है। और रेगुलर एनवीएस एम्प्लॉय, जो एनवीएस के रेगुलर एम्प्लॉय है उनके लिए कोई एज लिमिट है ही नहीं, वो कभी भी अप्लाई करेंगे। Candidate with three year continue service in central government provided the post are in same are, जो सेंट्रल गवर्नमेंट में एम्प्लॉय है वो पाँच साल का उनको है। Person ordinary domicile in state of Jammu Kashmir, Jammu Kashmir में जो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच, नवासी के बीच है उनको पाँच साल का है। पर्सन विद डिसेबिलिटी को एस सी एस टी में पंद्रह साल, ओ बी सी में तेरह और जनरल में दस साल का रिलैक्सेशन है। तो ये हो जाता है रिलैक्सेशन। आगे फटाफट से आ जाते हैं कि भाई ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का रिजर्वेशन जो है वो ये है कि भाई S C S T O B C की जो एनुअल इनकम है वो आठ लाख से कम होनी चाहिए तभी उनको, और पाँच एकड़ से कम ज़मीन होनी चाहिए। इस तरह से रेजिडेंशियल फ्लैट जो है वो एक हज़ार स्क्वायर फीट से कम, ठीक है, जो भी है यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है मेंशन है, आप आराम से पढ़ लेना। मोड ऑफ सिलेक्शन देख लीजिए, candidate will be shortlisted on the basis of their performance in computer based test online, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी होगा और इंटरव्यू, दो बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, कंप्यूटर टेस्ट होगा और उसके बाद interview. Personal interaction but put together, however, for the post of librarian, uh, the selection to the post will be done on the basis of the performance of the candidate in the CBT. सिर्फ लाइब्रेरियन का जो, uh, जो सिलेक्शन होगा वो कंप्यूटर के टेस्ट के बेस पर हो जाएगा, बाकी सभी में इंटरव्यू भी है। तो the CBT for the recruitment to the notified post exceptional principal is likely to be held on following cities. यहाँ यहाँ एग्जाम सेंटर आपके आएंगे, यहाँ पर आप देख लीजिए दिल्ली एनसीआर वगैरह में जो भी है, यहाँ पर पूरे ऑल ओवर इंडिया में आपके है। तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो चूज़ कर लेंगे कि कहाँ पर आप रहते हैं, वहाँ से चूज़ करना है। Person with disability of forty percent or more if so desire will have to bring their own scribe to assist them in the examination. जो पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट हैं वो अपने साथ एक स्क्राइबर लेकर आएंगे। और यहाँ पर आप देख लीजिए for the post of principal के लिए किस तरह से पेपर आने वाला है भाई। रीजनिंग के दस क्वेश्चन, जिसके बीस, दस क्वेश्चन, दस ही मार्क्स, ठीक है। जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन, बीस मार्क्स। फटाफट से हम ये छोड़ देते हैं, पीजीटी भी छोड़ देते हैं, हम आ जाते हैं टीजीटी पे। टीजीटी का पेपर देख लो भाई, दस नंबर की जी जनरल अवेयरनेस यानी कि जी के, और दस ही नंबर आएंगे इसमें से, दस, दस ही मार्क्स के होंगे। रीजनिंग दस, knowledge of ICT information and communication technology के दस, टीचिंग एप्टीट्यूड के दस, और डोमेन नॉलेज यानी कि जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, जैसे कि डी प्लस में बात करते हैं, पार्ट ए में तो हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं जो कि हिंदी इंग्लिश मैथ रीजनिंग होते हैं, और पार्ट बी में जो सौ क्वेश्चन आते हैं वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होते हैं, यानी कि जो आपने कोर्स करा हुआ है तो उसके अस्सी हैं, टोटल एक सौ बीस हो जाता है। और यहाँ पर लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी जनरल हिंदी, इसमें यानी कि इंटरव्यू के मान लो तीस ये हो जाते हैं, तो यानी कि डेढ़ सौ नंबर का ओवरऑल आपका पेपर है, एक सौ बीस का आपका पेपर है और तीस नंबर लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी लैंग्वेज लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी के हैं। तो ये हो जाता है। आगे फटाफट देख लेते हैं भाई किस तरह से अप्लाई करेंगे। Based on the performance in the CBT and also keeping in the view of the number of vacancy, ये Navodaya dot G O V dot in ये वेबसाइट है, इस पर क्लिक करके आपको अप्लाई करना है। हाउ टू अप्लाई ये है भाई, फटाफट से आ जाते हैं। कैंडिडेट में required to apply online through NVS website. मैं अप्लाई करके बता दूंगा आप लोगों को, अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में करते हैं। प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए जो दो हज़ार रुपये फीस है, PGT की अट्ठारह सौ और TGT मिसलेनियस कैटेगरी की पंद्रह सौ, जो कि बहुत ज़्यादा है। मुश्किल से मुश्किल भाई दो सौ, एक सौ अस्सी और डेढ़ सौ रुपये रख लेते हैं यार। इतने बच्चों पे पैसे कहाँ से आते हैं जो बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं। मुझे ये समझ नहीं आता जो सिस्टम है हमारा वो कैसे कर, इतना मतलब इतना जल्लाद कैसे हो सकता है सिस्टम यार। बताओ, बच्चों से दो हज़ार, अट्ठारह सौ, पंद्रह सौ रुपये ले लिए जा रहे हैं बताओ। PGT वालों से चलो ठीक है, TGT वालों से पंद्रह सौ ठीक है, मिसलेनियस टीचर से भी आप पंद्रह सौ रुपये ले रहे हैं बताइए, PRT से भी आप पंद्रह सौ रुपये ले लेंगे। अब क्या ही कमाता है कोई बंदा इसमें, मुझे तो समझ ही नहीं आता। रजिस्ट्रेशन ओपन जो है वो दो जुलाई से ओपन हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन क्लोज जो है बाईस जुलाई को है। डिपॉजिट जो है फ़ीस के लिए आप दो जुलाई और बाईस जुलाई लास्ट है। और डेट जो है वो बता दी जाएगी वेबसाइट पर। जनरल इंस्ट्रक्शन जो है वो ये है कि भाई there will be negative marking for wrong answer. D triple S B की तरह रॉन्ग नेगेटिव मार्किंग है रॉन्ग आंसर की। चार अगर आप गलत करते हैं तो एक नंबर और आपका कट जाएगा, यानी कि चार आप गलत करेंगे तो आपके टोटल नंबर पाँच कट जाएंगे। ये ओवरऑल है, फॉर्म फिल करने की वीडियो में बता दूंगा। फॉर्म ऑफ सर्टिफिकेट ये बाद में है, जब बाद में आपको लगाना है, जब आपकी ज्वाइनिंग का टाइम आता है, ठीक है, ये शायद वही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you all of you, keep watching, keep loving, keep supporting Educational Hub YouTube channel. और ऐसी अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल Educational Hub को Subscribe कर सकते हैं। Thank you.